टी लेस देन जीरो एट इस्टेडी स्टेट इंड़क्टर कैसा भी एफ करेगा शॉट सर्कीट वाट अबाउट कैपासिटर ओपन सर्कीट ठीक है तो सबसे पहले बनाओ सर्कीट और वाट अबाउट स्विच एंड स्विच क्या रहाएगा ओपन ठीक है टीट इस वीकुल टू जीरो पर यह क्या और अब लोज और तो पहले सर्कीट बनाएंगे टीले जैंजी रोपे यह राइस्टेंस दिया हुए यह क्या हो जागा सॉट सर्कीट फोर इसका कोई मतलब नहीं कि कैपासिटर कैसा हो जाएगा ओपन सर्कीट प्लस माइनस वी सीजी जीरो इस इस फोर ओम दिस फोर ओम और इसमें जो करेंट होगी वह आई एल जीरो यह आर और यह 24 गोल्ट ठीक है अब इस सर्कीट में क्या करो लूप में घूम जाओ माइन मेंस ट्वल देखो जोगो जब कुछ भी ने सुना प्लस माइनस प्लस माइनस ठेक है इतना तो फिक्स है इसमें कोई करेंट नहीं तो अई-ट्रेट और था इसमें आई-जीरो इनजिरो वाइनस प्लस फूर आई-जीरो इस वे इसे रिए डिवायर प्लस पोर टिुक्त ग जीडू माइनस की वैलो कितनी होगी यह जो बोल्टेज होगा इस बोल्टेज के बराबर होगा तो फूर इंटो टुन्टी फूर डिवाइड आर प्लस फूर हमारा तो एक चीज मिल गया कि आई जीरो माइनस इस विक रूट टूटी फूर अपॉन आर प्लस फूर और वी सी टी जीड Euan below what about switch switch क्या हो रहा रहा है और है के पसीटर की जो current होगे के पसीटर की जो प्लस थाकर आ को एकपशटर का जो नहीं से ौरुब्यों एक इसके लडी सोबगा का बिराबर होगा ओक टून्टी फूर इंटो फूर डिवाइड बाइड है प्लास फूर टोट्राइ और आई एल जीरो माइनस दिस्व इक्वल टू आई एल जीरो प्लेस यह वोगा 24 अपन अहार प्लेस फूर है ठीक है तो टी जीरो प्लस पे सर्कृट कैसा वनेगा अथ दूसरी चीज बॉल्टे जा गया तो दैटस वाइए कैसे प्लत की तरीके से और ये करेंट सोर्च की तरीके से कव टी प्लस पे तो पहले सॉर्कृट में करेंगे है रीस्टम लूग तस वन आर इस फोरउं यह रन इंडुक्टर कैसा वेव करेंगा करेंट कितनी जा रही है आई जीरो प्लस जाएगी टी जीरो प्लस पे यह फोर ओम इसमें आई एस जीरो प्लस और यह कैसा भीप करेगा है बोल्टेज सोच की तरीके से इसमें करेंट कितनी है मान लो आई और यह कितना है 24 तो इतना तो फिक्स है हमारा टार्गेट है आर की वेलू निकालना यह बताएं यह दोनों क्या होंगे पैरलल होंगे ठीक है इस सर्कृट में ऐसे भूमना चाहें तो माइनस 24 प्लस आई इंटू आर इंटू आर इंटू आर इंटू आर इस बिक्वल्ट प्लस इन दोनों का जो कंबिनेशन होगा ऐसे लिए सकते हैं प्लस इसके क्रॉस जो बोल्टेज ड्रॉप है वो वी सी जीरो प्लस कि भी यह लगा दिया है तो चलिए आई की वेलू कितनी हो जाएगी आई दिस इक्वल्ट टू 24 माइनस वी सी जीरो प्लस डिवाड़ड़ बाई आर प्लस टू तो 24 माइनस वी सी जीरो 24 इंटू 4 डिवाड़ बाई आर प्लस 4 अपान आर प्लस 2 यह किसके वेल हो गई आई की ठीक है जरूरी है यह तो आई की वेलू हो गई हमारा टार्गेट क्या है र के वेलू निकालना तो ऐसा कहीं वेलू निकालना पड़ेगा जिसकी वेलू पता यहां पर के बिल लगा दीजिए क्या यहां पर आई वाई टू करेंट हाई गी ठीक healthy yep यहां प्राइब होके इस प्लॉस इस्टारइब इसपे चीट है और आधर देखे प्लॉस ब्लस आई एस जीरो प्लैस पर एंच जीरो प्लस दिस्ट म्तुलों एलगा लोसके यह हो जागा त्व ट्वल्म 12 into 4 divided by r by a whole divided by r plus 2 this sorry plus इसकी वालु कितनी है 1.2 ic0 plus ic0 plus कि वालु कितनी है 24 upon r plus 4 अब इल से ले लो 12 r plus 4, 12 into 4 divided by r plus 2 into r plus 4 plus 1.2 इसकी वालु कितनी है 24 upon r plus 4 12 से दिविजिन कर दो, r plus 4 minus 4 ठीक है डिवाद बाइ r plus 2 into r plus 4 plus 0.1 is equal to, यह कितना हो जागा 2 upon r plus 4, r plus 4 से मल्टिप्लिकिशन कर दो उपर, तो पहले तो यह हो जागा r, r plus 2 और यह 0.1 into r plus 4, this is equal to 2, अच्छा, into r by 2 भी है यह होगा, r upon r plus 2, ठीक है, तो फिर 0.1 into r plus 4 into r plus 2, this will be equal to 2 times r plus 2, तो r, this will be 0.1, r kai square plus 6 r plus 8, 2 r plus 4, तो r plus 10 से मल्टिप्लिकिशन, 10 r kai square, 60 r, 10 से मल्टिप्लिकिशन करेंगे, तो इसमें तो कोई फरक नहीं पड़ेगा, 6 r plus 8, this will be equal to 20 r plus 40, ठीक है, क्या कुछ कैंसिल हो रहा है, r square, यह कितना है, 10 और यह कितना है, 16, तो minus 4 r, minus 32, this will be equal to 0, तो r square, ठीक है, 8 r plus 4 r, minus 32, this will be equal to 0, r, r minus 8, r plus 4, and r is equal to minus 4, r is equal to minus 4, r is equal to 8, is the right answer, ठीक है, ठीक है, आओर मोटे बेज़ेट परामेटर इस तो बेरेज़ेट एनिक एक्यूलेंट सटकी सोने स्पिगर, ठीक है, डेरमाने स्टकी ऒलम हैं, बेटर कि लिए था, यह टीक है, zam डेरेंटर परामेटर के लिए थाहें, बीवन, लीए थू, अग फिक pref, लेटर चे टीक है, लीए टीक है, टीक में तो बीवन देटर, to Z11 I1 plus Z12 I2 V2 this be equal to Z21 I1 plus 222 I2 ठीक है अभी यहां से देखते हैं V1 this be equal to sorry minus V1 plus beta I2 plus ZB into I1 plus ZC I1 plus I2 this be equal to zero it means V1 this be equal to I1 में क्या हो जाएगा ZB plus IC ZC into I1 plus beta plus ZC into I2 ऐसे लिसकते हैं corresponding to this one इस लोप के corresponding यह हो गया अब इस लोप के corresponding minus V2 plus ZB into I2 plus ZC I1 plus I2 this be equal to zero V2 this be equal to ZC into I1 plus ZC plus ZB into I2 equation number two equation number two one and two ठीक है अब compare कर दीजे Z11 this be equal to ZB plus ZC compare करेंगे Z12 this be equal to beta plus ZC ठीक है now Z21 this be equal to ZC and Z22 this be equal to ZC plus ZB हमारा मोटिव क्या है A in the terms of look like this one के मतलब Z11, Z12, Z21 के terms में हमको क्या चाहिए ZA, ZB and beta ठीक है मोटिव तो यह ही मारा है चलिए तो ZC, Z11, जहां पर ZC है वहां पर क्या ले सकते हैं तो हमको ZB मिल जाएगा तो ZC तो हमको मिल जाएगा Z21, ZB की value क्या हो जाएगी Z22 minus ZC, ZC की value कितनी ठीक है अब beta हमको beta चाहिए तो beta की value क्या हो जाएगी जैड वन टू माइनेस ZC, Z21, ठीक है ZC, ZB, अच्छा ZA भी चाहिए तो Z11 में यह ZA है ठीक है तो Z11, ठीक है तो ZA की value क्या हो जाएगी Z, sorry, ZA की value हो जाएगी Z11 minus ZC, ZC की value Z21, ठो इसको resolve करना है तो यह बताएगे अगर आप इसको थोड़ा ध्यान से देखें V, ऐसे लिख सकते थे, V is equal to J minus J X into I C, V is equal to I C XC minus 90 V, ठीक है प्लोटिंग करेंगे, तो I C किदर होगा, look like this one, यह होगा आपका V, ठीक है यहां तो कोई डूट, current क्या होगी, लीड करेंगी, किस से, voltage से, how much angle, 90 degree, इस V के बारे में, R I plus J, XL into, ठीक है, I L, अब यह जो result, यह जो होगा, यह जो V हो, मतलब अगर इसकी बात करें, तो I L, R plus J XL, अब यह जोगो, सिर्फ अगर R नहीं होता, तो XL कितर होता, सिधे downward लिख सकते थे, और यह भी नहीं होता, यह होता, तो हम इसको इसके पहले लिखते थे, ठीक है, इसको आप चाहें, तो ऐसे लिख सकते हैं, I R, R plus J, I L, इन्टू XL, इसका मतलब क्या हुआ, देखो, यह I R, और यह XL, अगर इसके corresponding मतलब, तो इसका मतलब यह है कि, XL dash का मतलब, I L dash का मतलब, कि जब R की value 0 है, तब होता यह, और जब I R dash का मतलब, कि जब यह नहीं होता, तब यह किदर होता, लुगले ऐसा होता, तो अगर जब दोनों हैं, तो नॉर्मल से बात हैं, इन दोनों का resultant कहीं होगा, और यह कितना होगा, 5, ठीक है, तो ऐसा representation हो जाएगा, चलिए, यूनिटी पाउर फैक्टर के लिए, I C की value किसके बराबर होनी चाहिए, I L dash के, ठीक है, और I L dash, यहाँ पे किसके बराबर होगा है, ऐसे, I L dash की value होगी, I L, sin phi के बराबर, ठीक है, इस component के बराबर होगी, चलिए, I C की value क्या लिखेंगे, V into omega C, V into omega C, और I L की value किसके बराबर होगी, I L जो होगा, V divided by R plus, जो omega का mod, V upon, under root, R square plus omega L का, whole square, ठीक है, और into sin phi, sin phi की value लिखना है, तो देखो, यह है आपका phi, यह है R, और यह क्या है, J omega L, तो यह कितना है, under root, R square plus omega L का, whole square, तो sin phi की value क्या होगी, omega L, omega L upon, R square plus omega L का, whole square, ठीक है, तो V से V cancel, तो omega C, this is equal to, यह किसके लिए, for unity power factor के लिए, power factor, omega L upon, R square plus omega L का, whole square, omega से V, तो सी दिस्व इकोल तो L upon, R square plus omega L का, whole square, is the final answer, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, हमारा टार्गेट क्या है, इस सेरीज आरल से सर्कृट, लुक लाक दिस्वन, ठीक है, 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 तो इमपेटेंस जट इस वे कुल तो किसके होगा, R plus J omega L minus J upon omega C, यह R plus J omega L minus 1 upon omega C, ठीक है, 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 लेक्स बोल्टेज बाई हो मैंच एंगल फोटेटी ठीक है अप्लाइब बोल्टेज से लेकर रहा है तो टैन थीटा मंदब टैन फोटी फाइफ इस वीक्वल डू क्या ली सकते थे ओमेगा एल माइनस वन अपॉन ओमेगा सी डिवाइड बाई आर इसकी वैलू कितनी वन तो डारेक्ट दो आर इस वीक्वल टू ओमेगा एल माइनस वन अपॉन ओमेगा सी आर की वैलू कितनी है 25 ओमेगा की वैलू कितनी है ओमेगा हमको नहीं पता चलो कोई नहीं ओमेगा एल की वैलू तो माइनस अब यहां पर यह है 10 तो पावर 6 30 इंटो ओमेगा माइटिप्लिशन कर दो तो यह कितना हो जागा 60 ओमेगा का स्क्वाइर माइनस 750 ओमेगा माइनस 10 तो पावर 6 इस इक्वल तो जीरो वाट बाउट ओमेगा माइनस 12 माइनस 123 और दूसरा कहाँगा 135.5 यह कहाँगा रेडियन पर सेकेंड ठीक है इसको हर्ट में अब्राना होगा तो क्या करना पड़ेगा अच्छा यह तो पॉसबल नहीं है ओंली वन तो ओमेगा दिस इक्वाइब टू 135.5 रेडियन पर सेकेंड तो एफ की वैल्यू कितना है जाए 135.5 डिवाइड बाई 3.14 इंटू ठीक है तो 135.5 डिवाइड बाई पॉइंट वन फूर इस वे इक्वाइड टू इस टूंटी वन पॉइंट फाइव सेवें ठीक है यह तो फस्ट थीटा इस वे इक्वाइड तो माइनस 45 जब करेंट क्या करेंगी लीड करेंगी करेंट लीड ठीक है किस से बोल्टेज से ठीक है यह वी बोल्टेज वी बाई 45 डिग्री ठीक है तो 10 5 10 45 च्रीम टैन माइनस 45 बिस भी इक्वेल टू इएड क्या हो जाएगा omega l minus 1 upon omega c divided by r इसकी वेलू minus 1 minus r इसकी वेलू minus 1 upon omega c minus r की वेलू minus 25 omega 2 30 divided by sorry 10 to power 6 divided by 30 omega तो यह मिलेगा 60 omega का square ठीक है power 6 this equal to 0 omega की दो value मिलेगी 123 रेडियन पर सेकेंड और दूसरा minus 135.5 रेडियन पर सेकेंड ठीक है यह तो acceptable नहीं होगी यह acceptable होगी तो यह क्या कर देंगे 123 f की वेलू 123 divided by 2 by 3.14 123 divided by 3.14 divided by 2 19.5 रेडियन sorry 8 8 रेड़ 12 9 10 11 11 12 15